Hello everyone and welcome to MENTOR PLUS। तो इस सेशन में हम लोग बात करेंगे प्राइवेट कॉलेजेस के लिए, ठीक है। ओपन स्टेट के थ्रू सीट लेना है, अगर अपने स्टेट में सीट नहीं मिल रही है, सेमी की सीट नहीं मिल रही है, या तो अपने स्टेट में जो चाहते हैं वो सीट नहीं मिल रही, या तो आप देखना चाहते हैं कि दूसरे स्टेट में क्या-क्या सीट मिलता है ताकि एक अच्छा प्राइवेट मेडिकल कॉलेज मिले। तो रिजल्ट आने के बाद, see this video is after result आने के बाद आपको कितना स्कोर पे सीट क्लोज हो जाएगा इन पार्टिकुलर स्टेट और उसकी बजट क्या रहेगी और पिछले साल की कट ऑफ क्या गई थी, कंपेरिजन कर सकते हैं। अगर चैनल पे न्यू है तो इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। ये नंबर आपको है, हेल्पलाइन नंबर नहीं कहूँगा, पेड गाइडेंस के लिए, contact us for paid counselling guidance. अगर कॉन्टैक्ट करना चाहते हो तो इस नंबर पे कॉल करें। अगर आपकी क्वेरीज हैं तो आप डायरेक्ट WhatsApp पे मैसेज करें, अगर टाइम परमिट करेगा तो आपको रिप्लाई चला जाएगा। ये सारे पैकेजेस हैं, इस पैकेजेस को आप एक्सेस कर सकते हैं NEET mentor dot co dot in website पे, NEET mentor dot co dot in. NEET mentor एक अलग यूट्यूब चैनल है और वो पीजी के लिए है, आ, उसी के नाम से वेबसाइट भी है। तो ओपन स्टेट कौन-कौन से है, पहले ओपन स्टेट समझ लेते हैं। जिस स्टेट में प्राइवेट कॉलेज के काउंसलिंग के लिए बाहर के कैंडिडेट्स भी एलिजिबल रहते हैं वो ओपन स्टेट कहलाता है। ऐसा नहीं कि उसमें हंड्रेड परसेंट सीट्स ओपन होंगे, कुछ परसेंटेज सीट्स ओपन हो सकते हैं, कुछ रिजर्वेड, रिजर्व हो सकते हैं स्टेट वाले डोमिसाइल कैंडिडेट के लिए। लेकिन कोई भी ओपन स्टेट में अगर सेमी का सीट है तो बाहर वाले कैंडिडेट सेमी की सीट को नहीं ले सकते, उनका कितना भी अच्छा स्कोर क्यों नहीं हो, क्योंकि एलिजिबिलिटी ऐसे नहीं है। तो Semi Government या तो सेमी प्राइवेट या तो गवर्नमेंट सीट, इन तीनों के लिए ऐसे दो ही हुआ, Semi Government and semi private both are same. तो Semi Government और गवर्नमेंट कॉलेज के सीट के लिए उस स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट ही एलिजिबल रहते हैं स्टेट कोटा के काउंसलिंग के थ्रू। बाहर वाले कैंडिडेट ओपन सीट के लिए एलिजिबल रहेंगे और उनका कैटेगरी भी अप्लाई नहीं होगा। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स हैं कि कैटेगरी, आप सोचते हैं कि मेरा एससी कैटेगरी है, मेरे स्टे-, स्टेट में 350 स्कोर में सीट नहीं मिल रही है, सीट मिल रही है तो बहुत महँगी मिल रही है, दूसरे स्टेट में सस्ते कॉलेज जैसे कर्नाटका में है, केरला में है, वहाँ पे एससी कैटेगरी लगा करके सीट ले सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपका कैटेगरी आपके अपने स्टेट में ही वैलिड रहेगा या तो नेशनल लेवल पे वैलिड रहेगा। और जो कैटेगरी से क्वालिफाइड हैं वो दूसरे स्टेट में नहीं जा सकते, except one that is Rajasthan. अगर आप ओबीसी से क्वालिफाइड हैं फिर भी आप राजस्थान की काउंसलिंग कर सकते हैं अपने स्टेट की काउंसलिंग के साथ, और Deemed university की काउंसलिंग कर सकते हैं प्राइवेट कॉलेजेज के लिए। तो देखिए, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, झारखंड, राजस्थान, पंजाब, पंजाब पार्शियली ओपन है, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में नंबर ऑफ सीट बहुत कम है ओपन की। तेलंगाना, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, सिक्किम, मणिपाल, then Manipur, Chhattisgarh, Tripura, Himachal Pradesh, Kerala, ये सारे ओपन स्टेट्स हैं। महाराष्ट्र ओपन नहीं है, गुजरात ओपन नहीं है, ओके, जहाँ पे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेज हैं। कर्नाटका का बजट जाता है sixty lakhs per year, ten lakhs का फ़ी रहता है, सब कुछ मिला करके सिक्सटी के आसपास अराउंड बजट रहेगा। कुछ एक कॉलेजेस को छोड़ करके, जैसे doctor Chandrama, S T M Dharwad, Khaja Bande Nawaz, then Ramaiah, okay, these colleges. तो इसमें पिछले साल 503 पे क्लोजिंग गई थी, ओके, कानाचूर मेडिकल कॉलेज का। इस बार अगर आप कैलकुलेशन करें, अब कैलकुलेशन कैसे किया गया है, 503 पे रैंक क्या बनी थी पिछले बार, क्योंकि काउंसलिंग रैंक के बेसिस पे होती है, उसी रैंक को, उस रैंक पे शिफ्टिंग कितना हो सकता है, नंबर ऑफ सीट इंक्रीमेंट, और प्राइवेट कॉलेज में जो शिफ्टिंग होती है वो गवर्नमेंट में कितनी सीट इंक्रीज हुई है उस पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि जितने सीट इंक्रीज हुए गवर्नमेंट में उतने कैंडिडेट तो गवर्नमेंट में सीट ले लिए, वो प्राइवेट के लिए गए नहीं, तो उतने कैंडिडेट उतने उतना का शिफ्टिंग ऐड कर दीजिए जितने गवर्नमेंट बढ़े हैं, ठीक है। तो कैलकुलेशन करने के बाद कितनी की शिफ्टिंग हुई और शिफ्टिंग के बाद जो फाइनल रैंक आया एक्सपेक्टेड, उस पर कितना एक्सपेक्टेड इस बार का स्कोर है, एक्सपेक्टेड नहीं, स्कोर तो आ चुका है, इस रैंक पे ये स्कोर है, तो स्कोर कितना है, तो उस अनुसार से expected cut off calculate किया गया। तो इस बार 575 स्कोर है तभी आपको कर्नाटका में मिलेगा, ठीक है। तो देखिए गवर्नमेंट में लेने के लिए भी आपको 575, सॉरी प्राइवेट लेने के लिए कर्नाटका में 575 मिनिमम चाहिए, तो बहुत ही ज़्यादा बेंचमार्क हाई हो गया है। उत्तर प्रदेश की बात करें, पिछले बार 236 पे मिली थी सीट, इस बार सोच रहे होंगे 250 तक जाएगा, कितना ज़्यादा जाएगा, लेकिन अगर प्रैक्टिकल सिनारियो देखें रैंक वाइज कैलकुलेशन करके तो 315 स्कोर है तभी यूपी में मिलेगा, 310 300 है तो भी नहीं मिलेगा, जबकि रिजल्ट आने के पहले 300 स्कोर में आराम से सीट मिलती, उतना शिफ्टिंग नहीं जाता। बल्कि मैं बोलता हूँ 315 भी एक रिस्क जोन है, 325 है तो आप सेफ हैं, और वो सब कॉलेजेस मिलेंगे जिनमें आप जाना नहीं चाहेंगे। तो आप प्राइवेट कॉलेज के लिए कभी भी जाएं तो एक cut off स्कोर लेके नहीं जाएं, क्योंकि उस cut off स्कोर पे सबसे लास्ट कॉलेज क्लोज होगा, मिलेगा, जो कि स्टेट का सबसे लेस रिकमेंडेड कॉलेज होगा। ओके, कोई भी कॉलेज ख़राब नहीं होती है, बहुत ऐसे ऐसे हैं जिसमें कोई ब्रांच बहुत अच्छा रहता है वो, लेकिन पीजी के लिए ठीक है। एमबीबीएस के लिए तो आपको देखना पड़ेगा कि वहाँ पे ओपीडी मेनली एकेडमिक्स कैसा है, हॉस्टल फैसिलिटी कैसी है, यहाँ इन्वायरमेंट कैसा है, किस मेरिट के कैंडिडेट्स जा रहे हैं, बाकी सब चीज़। हरियाणा, हरियाणा में 78 लैक्स मिनिमम इतना का बजट रहता है।
और पिछले साल 199 पे क्लोज हुआ था, लेकिन जो सीट 199 पे क्लोज हुई थी उसकी बजट और ज़्यादा रहती है। ओके, तो इस बार वो 199 या 200 पे नहीं, अराउंड 275 मिनिमम इतना स्कोर रखना होगा, तभी जा कर के आपको हरियाणा मिलेगा। तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं कि कितना स्कोर है तो इस स्टेट में मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर मिलेगा तो बॉर्डर पे है या क्या, जैसे 280 है तो हरियाणा में फिर भी बॉर्डर पे है, ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया 275 तो आ ही जाएगा, कुछ प्लस माइनस होता है, लेकिन आपको आइडिया ज़रूर लगेगा। अगर बॉर्डर पे हैं और कभी भी काउंसलिंग करें तो एक स्टेट पे डिपेंडेंट नहीं रहें, आपको मिनिमम थ्री काउंसलिंग्स करना चाहिए। अगर एक का बैकअप फेल हुआ तो बैकअप का बैकअप आपको मिल जाएगा, अगर आपको गारंटेड सीट लेनी है तो। तो इन्हीं सब tips, tricks and experience and negotiation of the fee with the colleges, जो कि एक लीगल प्रोसेस है कि यूज करके हम लोग आपको सीट की गारंटी देते हैं, उसमें काफ़ी सारा चीज़ अपना एक्सपीरियंस, अपना अप्रोच मिला हुआ रहता है। बिहार स्टेट की बात करें तो पिछले बार 170 तक सीट यहाँ मिली थी और इस बार आपको 210, 215 तक आपको यहाँ पे सीट मिलेगी। अगर नहीं मिल रही है, ये सब जो है एनआरआई के नहीं है, ये सब नॉर्मल मैनेजमेंट ओपन सीट है। अगर नहीं मिल रही है तो आपको एनआरआई सीट लेना पड़ेगा, उसके लिए एनआरआई डॉक्यूमेंट्स बनाना पड़ेगा, उसमें भी निगोशिएशन होता है। झारखंड में सिक्सटी लाख फाइव लैक्स का फ़ी है, लेकिन कुछ एडिशनल भी चार्जेस वो लेने लगे हैं। 200 प्लस स्कोर में ही यहाँ पे सीट मिलेगा। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान ऐसा स्टेट है जो हमेशा से just qualifying score in category जो मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर है इस बार का वन ट्वेंटी नाइन, उसमें भी आपको सीट मिलेगी राजस्थान में, तो वन थर्टी प्लस में सीट मिल जाएगी। पंजाब में कुछ एक सीट हैं सी एम सी लुधियाना का, ठीक है, आ, बहुत कम सीट है ओपन की, तो पिछले बार सिक्स सेवेंटी गई, सेवेंटीन गई थी, इस बार उसी कॉलेज में सीट लेने के लिए आपको six sixty, six sixty five, मतलब जिस रैंक पे आपको गवर्नमेंट मिलेगी वहीं पे आपको पंजाब से मिलेगा। तो ऑलमोस्ट एक क्लोज स्टेट ही कंसिडर करना चाहिए। उत्तराखंड में तीन कॉलेजेज हैं, मिनिमम बजट रहता है एटी थ्री लैक्स का, ठीक है, वन पॉइंट टू सी आर तक भी चला जाता है, जैसे हिमालयन का पिछले बार वो टू थर्टी वन पे सीट मिल गया था यहाँ पे गौतम बुद्धा चिकित्सा में, ओके, लेकिन ये इस बार थ्री हंड्रेड फिफ्टीन से थ्री ट्वेंटी के बीच में स्कोर आप मान के चले। वेस्ट बंगाल में भी जस्ट क्वालिफाइंग पे स्कोर मिलता है, सीट मिलता है, यहाँ पे भी वन थर्टी का सी स्कोर है तो भी आपको मिलेगा। डोमिसाइल आप कैटेगरी से क्वालिफाइड हैं तो वहीं से बिलोंग करें वेस्ट बंगाल से, तभी मिलेगी। आंध्र प्रदेश की बात करें तो पिछले बार फोर थर्टी फाइव तक यहीं पे सीट यहाँ पे अटक गई थी। इसका बजट सबका दिया हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और इस बार फाइव ट्वेंटी फाइव से five thirty, four thirty is typing mistake, five twenty five से फाइव थर्टी तक सीट मिलेगी।
तेलंगाना की बात करें, यहाँ पे बजट मिनिमम आपको सेवेंटी टू जाएगा, एटी तक भी चला जाता है और एक साल का बैंक गारंटी लगता है। सेकेंड ईयर का फ़ी आपको पहले में बैंक में शो करना पड़ेगा। थ्री थर्टी नाइन का कटअप गया था पिछले साल, इस बार फोर थर्टी फाइव से फोर फोर्टी के बीच में जाएगा। तो जो कैंडिडेट साउथ से बिलोंग करते हैं वो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, इन सब स्टेट्स में टारगेट करेंगे तो आप देख लें कि आपके स्कोर पे कौन-कौन से स्टेट में सीट मिलने की उम्मीद है, किस स्टेट में आपका सेफ जो स्कोर है बिल्कुल सेफ है। पौंडीचेरी की बात करें तो यहाँ पे जस्ट क्वालिफाइंग पे भी सीट मिलती है, वन सेवेंटी फाइव प्लस में आपको सीट यहाँ मिलेगी। सिक्किम मणिपाल फर्स्ट राउंड में थ्री फिफ्टी तक मिल जाता है, उसके बाद उसका मैकेनिज्म जो सीट लेने का है वो अलग है, वेटिंग प्रोसेस में रहते हैं, वो रिलायबल प्रोसेस नहीं है। तो फोर थर्टी फाइव, फोर फोर्टी पे सिक्किम मणिपाल में भी सीट मिल सकता है आपको। सिक्किम मणिपाल का फॉर्म बहुत पहले ही रिलीज हो चुका था और लोग भर चुके थे। उसका, उसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो उसका नोटिफिकेशन उसकी वेबसाइट पे विजिट करते रहें। जिस स्टेट के लिए आप इंटरेस्टेड हैं उसके वेबसाइट पे आपको रेगुलर विजिट करने की ज़रूरत है, इसलिए आपको फिल्टर आउट करना होगा कौन से स्टेट्स के लिए आप इंटरेस्टेड हैं, कौन-कौन सी काउंसलिंग करनी है। आप इस दिन का वेट नहीं करें कि काउंसलिंग कब शुरू हो रही है, जब शुरू हो जाएगी तब तो आपके सोचने का टाइम ही नहीं है। और आप मुझे कॉल करेंगे, मैं उतना, मेरे पास भी उतना समय नहीं रहेगा। ओके, तो जो भी कुछ करना है अभी से करना है आपको, सारा डिसीजन, गाइडलाइंस, पाथ जो आर्किटेक्चर बनाना है काउंसलिंग की अभी से करना है। अगर अभी का समय आपने वेस्ट किया यूट्यूब वीडियोस देखने में और जस्ट क्वेरी करने में और देखने में कि रिजल्ट कैंसिल होगा, कैंसिल होगा तो होगा, दोबारा NEET होगी तो होगी, लेकिन अगर नहीं हुई तो उसके लिए भी तो प्रिपरेशन करना है, तो उसके लिए भी आप रेडीनेस बना करके रखें। अप्रोच बहुत ज़रूरी है पहले से करके रखना कि कैसे अप्रोच करना है काउंसलिंग को। जो आएगा भर देंगे, उसमें देख लेंगे, ऐसा नहीं, बिल्कुल ठोस अप्रोच होना चाहिए। नहीं तो पता चलेगा कि आपको जो सीट मिल सकती थी आसानी से नहीं मिली, दूसरे को मिल के बैठा हुआ है वो सीट आपसे पीछे रैंक वाले को, और आपको आ, मिल ही नहीं सकता है। कई बार ऐसे होता है कि जहाँ के रजिस्ट्रेशन आपको फर्स्ट राउंड में करना चाहिए था, आपने किया नहीं, सेकेंड राउंड में वो ओपन नहीं हुई, थर्ड राउंड में आपको सीट नहीं मिल रही है, तो कई सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो सबको समझते हुए और जो सिलेक्शन करें कि इस स्टेट का करना है, डीम्ड का करना है, तो उसको पूरी तरह समझ लें, उसमें इस बार क्या चेंजेज आ रहे हैं उसको भी समझ लें, और जो काउंसलर हैं उनसे पूछ लें। केरला स्टेट में 600 प्लस स्कोर में ही बात बनेगी, पिछले बार 530 तक मिल गई थी। हिमाचल प्रदेश में 300 प्लस पर आपको सीट मिलेगा। त्रिपुरा में 70 लैक्स का पैकेज रहता है, 455 का Cut off गया था, इस बार 530 से 535 तक जाएगा। छत्तीसगढ़ में एक लो बजट स्टेट है, 491 तक सीट Cut off चली गई थी लास्ट राउंड तक, इस बार 570, 575 के नीचे नहीं जाएगी। मणिपुर में 210, 215 तक में सीट मिल जाएगी। तो ये रहा ओपन स्टेट में कितने स्कोर तक और सीट मिलेगी और उसका बजट क्या रहेगा, तो रफली आपको एक आइडिया मिलेगा। ओके, तो ये सब चीज़ों को पूछने के लिए दोबारा सेम कॉल डायल नहीं करें। Okay, there is limitation. Okay, so that's all from my side. For all such videos, you just uh, subscribe the channel and uh, you will keep getting all such valuable updates. Thanks for watching.